मुवी आज हम बात करेंगे मुवी दे रेड शूस के बारे में जो की बहुत ही इंटरस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें हाले में हमें बहुत सारे न्यू फैमिली मेंबर्स मिले हैं तो मैं आपको दिल से थैंक्यो करना चाहता हूँ तो बिना किसी देरी के मुवी स्टार्ट करते हैं फिल्म की शुरुआत में हम एक लड़की को रेलवे स्टेशन पर अपनी दोस्त का इंतजार करते देख पाते हैं और तभी उसे वहाँ पर एक शुन्दर पिंक पैर की शु दिखती है वो सूर्शे बहुत ही पसंद आती है और उने पहन लेती है उसकी दोस्त जब वहाँ पर आप पहुंचती है इन दोनों में इस पिंक शु को लेकर बहस हो जाती है उसकी दोस्त आकित में शूस को चीन कर खुद पहन लेती है और वहां से चली जाती है रास्ते में उसे एहसास होता है जैसे कि कोई उसका पीछा कर रहा है इससे पहले कि उसे कुछ समझ आए एक एंटिटी उसकी और बढ़ती है और लड़की जमीन पर गिर जाती है देखने पर उसके दोनों पैर कट चुके थे और लड़की दर से चीक पड़ती है अब सीन एक फैमिली के और बढ़ती है जसमें हम हजमेंट सैम, पतनी लिली और उनकी छोटी बेटी सोनी को देखते है ब्रिकफर्स्ट के बाद लिली अपने बेटी सोनी को स्कूल की बस में बैठा, अपने पती सैम के साथ कार में काम पर निकल पड़ती है हमें यहाँ पर पता चलता है कि सैम को उसकी पतनी लिली कुछ खास पसंद नहीं थी सेमा प्रिपतनी लिली से कहता है कि उसे उनकी बेटी पर ध्यान रखना चाहिए क्योंकि उपनी बेटी को एक बहुत बड़ा डैंसर बनाना चाहता था लिली दूसरे दिन सोनी का पीछा करती है और इसी दौरान उसका एक छोटा सा एक्सिडेंट हो जाता है जिसमें उस सोनी का पीछा नहीं कर पाती वो अपनी बेटी को बहुत ढूणती है मगर उसे कहीं पर भी नहीं मिलती ठक कर जब वो अपनी घर वापस आ जाती है वो देखती है कि उसका पती बिस्तर पर किसी दुसी आरट के साथ रहता है ये देखकर उसे बहुत बड़ा शौक लगता है सोनी भी इसी दोरान घर पहुंच जाती है और लेली इस हाथ से के बाद अपने बेटी सोनी को लेकर घर छोड़ देती है और एक नए घर में शिप्ट हो जाती है नए घर की हालत काफी खराबती इसलिए लेली उसे एक मेक ओवर दे रही होती है इसी दोरान घर के बल फट जाती है और लेली के आँख में चोट लग जाती है जिसकी वज़े से वो अपने डॉक्टर दोस्त किम के पास जाती है लेली खुद भी एक डॉक्टर है और सैम से अलग होने के बाद वो मेडिसिन प्रैक्टिस करने के लिए अपना खुद का क्लिनिक पनवा रही थी घर वापस लोटते हो लिली को सब्वेब पर वही पिंक शूर दिखते हैं जिसे देखकर वो भी उसकी और एट्रेक्ट हो जाती है और वो ने लेकर अपने साथ घर ले जाती है घर में वो जूते ट्राइ कर रही थी और हमें यहाँ पर कुछ विजन दिखते हैं और फे डैंसर जो कि इन सूस को पहन कर डैंस कर रही थी और दूर से उसे एक दूसी डैंसर जलन की भावने से देख रही थी अब सोनी भी वहाँ पर आ जाती है और अपने मदर लिली से उन जूतों को ट्राइ करने के लिए मांगती है लेकिन लिली सोनी को धका दे देती है चो कि काफी अजीब था क्योंकि कोई माँ एक जूती के लिए अपनी बेटी के साथ ऐसा कैसे कर सकती थी दूसे दिन लिली जो नामक के एक लड़के से मिलती है जो उस क्लिनिक का कंस्ट्रेक्शन का काम समाल रही थी और हमको ये पता चलता है कि इन दोनों में एक दूसे के लिए फिलिंग आ रही थी इसी दोरान सोनी घर में अकेले रहती है और उन पिंक शू को पहन कर मीरर के सामने खुश हो रही थी नोटिस करने वाली बात ये थी कि सूस देखती देखती सोनी के छोटे पैरों में एक्ज़ेकली फिट बैट जाती है हाथ में लिली जो को अपने घर पर डिनर के लिए बलाती है और डिनर के दोरान सोनी अपने मां से नाराज हो जाती है कि उसने डैडी को क्यों छोड़ दिया वो आज उनसे मिलने भी आय थी यह सुनकर लेली बहुत ही गुसा हो जाती है जो के पूछने पर लेली उससे जूट कह देती है कि उसका उसके पती से डिवोर्स हो चुका था डेले के बाद जो की नजर भी उन पिंक शूज के और पड़ती है और उसे एट्रेक्ट होने लगता है जैसे कि उन जूतों में कुछ तो खास बात थी वो अक्त ऐसे ही बीच जाता है और अब लेली की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब होने लगती है उसे अपने सपनों में एक डेड कपल दिखाई देती है लेकिन हद तो तब हो जाती है जब उसकी बेटी सोनी के पैर कर जाने के सपने आने लगते हैं वो उससे बहुत डर जाती है एक दिन लेली की दोस डॉकٹर किम उसके घर पर आती है और बातों के दोराण वो भी इंठ पिंक शूस को देख लेती है और लेली से उन्हें मांगने लगती है लेली उससे साप साप मना कर देती है लेकिन किम जूतू को चुपके से पहन कर उसके घर से निकल जाती है रास्ते में से किसी entity का एसास होता है और वो जब एक boutique के पास पहुंचती है उसे glass के अंदर से सोनी दिखाई देती है वो बहुत डर जाती है लेकिन अचानक से उसे कोई अंदर कीच लेता है और कांच का एक बहुत बड़ा टुकड़ा उसके पैरों पर घिर जाता है जिसे उसके दोनों पैर कड़ जाते है और उसकी वहीं पर मौत हो जाती है पुलिस इस केस के investigation में लग जाती है और लेली को पूछताच के लिए बुलाती है ध्यान देने वाली बात ये थी कि वो पिंग शूज मडर साइट पर कहीं पर भी नहीं मिलते बैलकि वो तो अपने आप ही लेली की गर पर वापस पहुँच जाते हैं investigation से लेली को पता चलता है कि 60 सालों से बिलकुल इसी तरह की और भी धेर सारी मौते हुई थी जिसके बाद लेली अब और सच्चा इकॉन देखा नहीं कर पाती घर पर उसे वो पिंक शूज दिखते हैं जिसे वो जल्दे स गर के बार फेक देती है लेकिन कुछ दिर बाद वो अपनी बेटी सोनी को अपनी जूतों के साथ बिस्तर पर खेलते देखती है और बहुत ही नाराज हो जाती है इससे पहले कि वो स्णी को डाटे सोनी के पैरों से देर सारा खौन बहने लगता है और ये दोनों ही बेहुस हो जाते है होसाने पर हो खुथ पो हासपिटल में पाती है और उसके हाथों में वही पर पिंक शूस रहते हैं जो उसे टर给我 ले जाता है और उसे एक फोटो देता है जिसमें एक लड़की उन पिंक शूस के साथ खड़ी थी और ये फोटू साथ साल पुराना था अब लीली इन जूतों के पीछे के राज को जानना चाहती थी ताकि उसे इस कर्द से आजादी मिल सके इससे तलास में अपने बिल्डिंग के उसी बूड़ी अरत के पाज जाप पहुंचती है जो उसे हमेशा देखकर डर जाया करती थी हमेशा की तरह इस बार भी ओल्ड लेड़ी उससे घबरा जाती है लेकिन लीली के काफी रिक्वेस्ट करने के बाद उनकी मदद करने के लिए राजी हो जाती है एंड उनसे एक स्टोरी कहती है साट साल पहले ये ओल लेड़ी एक उकी नामक के डैंसर के लिए काम किया करती थी उसके मास्टर उकी गाइको नामक के एक दूसर डैंसर से काफी जलती थी हट्तो तब हो जाती है जब गाइको का बॉइफरेंड उसे एक सुनदर पिंक शु देता है ओकी इसके बाद गायकों से और भी जलने लगती है और उसे वो पिंक शूस किसी भी हालत में चाहिए था एक दिन गायको थीटर में उसके बॉइफ्रेंड के साथ ओकी के साथ इंटिमेट मुवेंट में देख लेती है उसका दिल तूट जाता है उसका बॉइफ्रेंड उसके पीचे उससे मनाने के लिए भागता है जिसे देखकर ओकी और भी ज़्यादा गुसा हो जाती है और इसी गुसे और जलन में वो गायको को मार डालती है बाद में वो सबूत मिटाने के लिए जंगल की बीच बॉडी को दफना देती है मगर उससे पहले वो गायको की दोनों ही पैरों को जूतों के साथ काट देती है दूर से ये सब ओकी की सर्वेंट याने के ओल लेडी ने देख लिया था और ओल लेडी का कहना था कि बाद में ओकी और गायको के बॉइफरेंड ने साधी करने की कोजिस की थी लेकिन गायको के आत्मा ने उन दोनों को ही मार डाला था वो लिली को वार्ण करती है कि गायकों की आत्मा हरो सक्स को मार डालेगी जो इन पिंक शूस को पहनेगा इसलिए बैतर यही रहेगा कि उन जूतों को वापस लोटा दे लिली जंगल की बीच में गायकों के लास को बाहर निकालती है और उसकी प्रपर सेरिमोनी देती है जिसके साथ ही वो पिंक शूस को लोटा देती है ब्यूरिल के बाद लिली को लगा कि कर्स अब हट चुका था क्योंकि उसने आकिर में जूतों को लोटा दिया कुछ दिनों तक सब कुछ ठीक चलता है लेकिन लिली जब एक दिन जो के पास जाती है उससे बात करने से इंकार कर देता है क्योंकि सोनी से उसे पता चलाता क्यों डिवोर्स नहीं थी बलकि उसने तो खोदी अपनी पती को मार डाला ये सुनकर लिली गुश्य से पागल हो ये सब वो खुद नहीं बलकि गायको की आत्मा है उससे करवा रही थी और तभी सोनी की हातों में हम उन पिंक शूस को देख पाते हैं लिली गायको की आत्मा से बात करती है कि मैंने तो तुमारी शूस तुमें लोटा दी अब तुम हमारे पीछे क्यों पड़े हो यहाँ पर गायको की आत्मा आती है और लिली से एक सच्चाई बताती है कि लिली खुद ही ओकी की रिंकार्नेशन थी यानि कि ओकी का पुनर जनम लिली खुद थी और ये सारी मौते गायको की आत्मा नहीं बलकि लिली खुद कर रही थी and screen इसी के साथ blank हो जाती है जिसमें हम लिली के चीकों को सुन पाते है and movie इसी के साथ end हो जाती है आखिर में हम एक glimpse देखते हैं Sony की जिसके पास अब भी वो pink shoes थे and वो अब Sony नहीं बिल्कुल पूरी तरह से गाईकों में convert हो चुकी थी movie की title थी the red shoes but जूते तो pink थे अगर आपको पता है इसका राज तो comments में मुझे जरूर बताए channel को subscribe करना न भूले और अगर आपको मेरा ये महनज जरा सभी पसंद आया तो वीडियो को like करे अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो वीडियो को dislike करे और मुझे बताए कि क्या changes करनी चाहिए मिलते हैं next वीडियो में तब आप